Hello friends, welcome to my YouTube channel KD technology और हम Kanai Das कोलकाता न्यू बाराकपुर से। फ्रेंड्स, आज हम लाए एक सैमसंग 24 इंच का सेट जिसमें ब्लैकआउट पोजीशन में आया हुआ। तो ये सेट को कैसे रिकवर किया जाएगा और कहाँ कहाँ इसको चेक करना है, इसमें कौन सा प्रॉब्लम है, कौन सा कंपोनेंट इसका डैमेज था, मतलब ख़राब था, वो आप लोगों के साथ मैंने शेयर करेंगे और पूरा लाइव मैंने दिखाएंगे कि कैसे इसको रिकवर किया जाएगा। तो वीडियो को पूरा तक देखिए, वीडियो को स्किप मत कीजिए। वीडियो पूरा देखने से आप लोगों को ही समझ में आएगा। और जो जो अभी नया नया जो जो टेक्नीशियन आ रहा है उनके लिए तो बहुत फ़ायदा होगा ये वीडियो देखने में। और आप लोगों को पता है कि मैंने यूट्यूब में जितना वीडियो देते हैं मेरा चैनल पे, ये कितना नॉलेजेबल वीडियो देते हैं और ये पूरा मैंने लाइव दिखाते हैं, कोई छेड़छाड़ करके कोई सीक्रेट करके कुछ नहीं दिखाते। मैंने जो दिखाते हैं मैंने पूरा लाइव दिखाते हैं, पूरा फुल प्रोसीड्योर हम लोग डिस्कस कर देते हैं। तो वीडियो शुरू करने का पहले और भी एक आप लोगों को बात मैंने बता रहा है कि हम देख पा रहा है मेरा वीडियो बहुत लोगों ने देख रहा है, लेकिन लाइक नहीं कर रहा है, शेयर नहीं कर रहा है, सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। आप लोगों को अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोगों ने कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, नहीं तो मेरा नंबर पे कॉल कर सकते, नहीं तो मैसेज कर सकते कि आप लोगों को प्रॉब्लम कहाँ हो रहा है, वो आप लोगों ने मेरे को बता सकते हैं। तो ये इतना इंटरेस्टिंग वीडियो मैंने दे रहा है, देखिए इतना डिटेल में आपको फ्री में मिल रहा है, ये सबसे बड़ा बात है, क्योंकि इतना कुछ फ्री में नहीं मिलता है, सब कुछ फ्री में नहीं मिलता है। लेकिन हम देते हैं और भी लोगों ने देते हैं, लेकिन उसके लिए आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तब जाके हम लोगों को इंटरेस्ट आएगा कि नया नया वीडियो, इंटरेस्टिंग वीडियो डालने के लिए। ठीक है, तो चलिए ज़्यादा बात हम और नहीं करेंगे। देखिए ये सैमसंग का सेट है, देखिए सेट साइड ऑन हो गया। हाँ ये देखिए सेट ऑन हो गया। थोड़ा रुकिए, मैंने यहीं पे एक स्क्रू लगा दे रहा है, नहीं तो ये इधर उधर हिल जाएगा। अब ये नहीं हिलेगा, देख पा रहा है, ये देखिए यहाँ पर बैकलाइट इसका जल रहा है और इसका सामने में देखिए कोई डिस्प्ले नहीं बन रहा, लेकिन ये हाथ देने से ये कुछ देख पा रहा है, हम लोगों ने दब्बा दब्बा कुछ देख पा रहा है। तो इसको अभी क्या क्या चेक करना है और कहाँ कहाँ चेक करना है वो देखते रहिए।
देखिए, चेक करने के लिए मैंने सबसे पहले मल्टीमीटर को 20 वोल्ट रेंज पर रख दिया। रखने का बाद सबसे पहले इसका जो 12 वीसीसी जो पैनल सप्लाई है वो मेरे को चेक करना है। देखिए 12 वोल्ट सही है। और ये देखिए, ये वी दो सौ छत्तीस B J one hyphen L E two revision C seven, ये चौबीस इंच की यूनिलक्स का पैनल है, देख पा रहे हैं। ये दो कॉफ इसमें लगा हुआ, ये एक कॉफ और मेरा लेफ्ट साइड में और एक कॉफ लगा हुआ इसमें। तो मैंने सबसे पहले इसका ट्वेल्व वी सी वोल्ट जो पैनल वी सी वो चेक कर लेंगे। देखिए वो सही दिखा रहा है। उसका बाद मेरे को क्या चेक करना है, देखिए V thirty three V one, मतलब ये थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का लाइन चेक करना है, वो भी सही है। उसका बाद मेरे को क्या चेक करना है, देखिए जो ए वी डी डी सप्लाई, ये देखिए ए वी डी डी यहीं पे वी डबल ए वन लिखा है, तो वो भी देखिए, देखिए वो जीरो है। और यहाँ पर लिखा है वी जी एल, ये इसका टेस्ट पॉइंट दिया हुआ, दिखाइए वो भी जीरो है। और इधर पर एक होगा वी जी एच, देखिए वो भी जीरो है। देखिए मीटर तरफ वो भी जीरो है। तो जीरो होने का रीज़न क्या है? और एक चीज़ देखिए, यहाँ पर लिखा है पावर ऑन और एक लिखा है जी we of. तो पावर ऑन वोल्टेज मेरे को चेक करना है। देखिए ये पावर ऑन 1.1, और ये पावर ऑन कैसे काम करते हैं, ये पावर ऑन का मतलब क्या है, ये पावर ऑन किस लिए यूज होता है, ये मैंने मेरा पिछला जो वीडियो था उसमें मैंने दे दिया ऑलरेडी, बहुत पहले मैंने ये अपलोड कर दिया। ये पावर ऑन का मतलब क्या है और इसको यूज किस लिए करते हैं, तब भी मैंने एक बार छोटा छोटा करके discuss कर दे रहा है। देखिए सबसे पहले जो 12 वोल्ट होती है वो 12 वोल्ट सबसे पहले डीसी टू डीसी जो आईसी होता है, रुकिए मैंने ड्राइंग करके दिखा रहा है। देखिए जो डीसी टू डीसी आईसी होता है सबसे पहले इसमें 12 वोल्ट इन होता है डीसी डीसी में। वो डीसी डीसी में 12 वोल्ट इन होने का साथ साथ सबसे पहले एक 3.3 वोल्ट सप्लाई निकलेगा और वो सप्लाई कहाँ जाएगा, मेमोरी पे जाएगा। ये मेरा मेमोरी पे जाएगा, चौबीस सी मेमोरी पे जाएगा। और मेमोरी पे कितना नंबर पिन पे जाता है 3.3 वोल्ट, वो तो आप लोगों को पता ही है, वो हमने यार discuss नहीं कर रहा है। और ये डीसी टू डीसी में जाने का बाद यहाँ पर एक एलडीओ होगा, मतलब लो ड्रॉप आउटपुट। ये 3.3 वोल्ट इसमें जाने का बाद यह से एक 1.2 कुछ कुछ पैनल में, ये मैंने एक ब्लॉक दिखा रहा है, इस पैनल का नहीं है, मतलब ये एक ब्लॉक मान के चलिए, ये एक ब्लॉक, ये ऐसा कुछ नहीं है कि इसी पैनल के लिए मैंने ड्राइंग कर रहा है, ये एक ब्लॉक और 1.8 वोल्ट भी हो सकता है, ये अकॉर्डिंग टू पैनल डिजाइन। जब भी ये प्रोसेसर में जाएगा, ये सप्लाई कहाँ आएगा, ये सप्लाई मेरा इस प्रोसेसर, इस प्रोसेसर नहीं तो ये टीकॉन आईसी, टीकॉन आईसी में ये इन हो जाएगा three point sorry one point eight नहीं तो 1.2। ये जाने का बाद सबसे पहले यह से और इसका साथ साथ इसका एस सी एल और एस डी ए भी जुड़ा रहेगा, और ये जाने का बाद यह से एक लो वोल्टेज निकलेगा, जो इन होगा उतना ही यहाँ से एक आउट हो जाएगा, 1.2 नहीं तो 1.8। ये कौन सा वोल्टेज है, ये हो गया आप लोगों को power on, P W N power on. ये पावर ऑन सब उसका बाद कहा जाएगा, सॉरी ये देखिए, ये पावर ऑन ये तुरंत घूम के इधर आ जाएगा। इधर आने का बाद यह से अभी ये A V D D, V G H, V G L, ये सब वोल्टेज निकलेगा। तो शायद आप लोगों का अभी तो ये पता कुछ लग रहा है कि हमने ये कहने का, मेरा ये ड्राइंग करने का मतलब क्या है और ये समझने के, लेने का मतलब क्या है। मतलब ये आप लोगों को इसीलिए मैंने समझ रहा है कि मान के चलिए कोई एक सेट आया आप लोगों के पास और ये ब्लैकआउट पोजीशन में आया, तो आप लोगों ने क्या करेंगे, सबसे पहले इसका जो जो मैंने अभी ट्रिक्स दिखाया, तरीका दिखाया कि एबीडीडी को चेक करेंगे, 3.3 वोल्ट चेक करेंगे, ये सब तो चेक हो गया। तो 3.3 वोल्ट भी सही है, 12 वोल्ट भी सही है, उसका बाद भी ये अगर V G L, V G H, A V D D कुछ नहीं अगर बन रहा है तो उसी स्थिति में आप लोगों ने क्या करेंगे, शॉर्टिंग चेक करेंगे। शॉर्टिंग अगर नहीं मिल रहा है तो D C to D C I C बदल करेंगे। D C to D C I C change करने के बाद भी अगर नहीं हो रहा है तो आप लोगों ने ये समझ लेंगे कि ये कॉफ खराब है, लेकिन फ्रेंड्स नहीं है, ये एक्चुअली नहीं है। आप लोगों को ये पावर ऑन जो बात किया मैंने, ये जो पावर ऑन है सिग्नल प्रोसेसर से जो पावर ऑन निकल रहा है, ये सबसे पहले चेक करना है, क्योंकि जब तक ये पावर ऑन, पावर ऑन इसको एक तरफ पावर ऑन भी बोल सकते हैं, एक तरफ ये एनाबेल भी बोल सकते हैं। जब तक ये एनाबेल सप्लाई नहीं तो ये पावर ऑन सब ऑन सप्लाई जब तक इसमें नहीं जाएगा तब तक ये DC to DC without working condition में रहेगा, तब तक ये डीसी टू डीसी आईसी काम नहीं करेगा, ये ऑफ मोड में रहेगा। लेकिन इसमें 3.3 वोल्ट निकलेगा।
तो बहुत टेक्नीशियन लोगों ने ये काम, ये गलत काम करते हैं कि डीसी टू डीसी आईसी पहले ही बदल देते हैं। लेकिन सबसे पहले इसको क्या चेक करना है, 3.3 भी सही है, 12 वोल्ट भी सही है। 12 वोल्ट सही होगा होगा तब जाके ये 3.3 होगा। अगर 3.3 वोल्ट सही है तो इसको पावर ऑन सप्लाई चेक करना है। अगर पावर ऑन सप्लाई ठीक है, उसका बाद भी अगर नहीं हो रहा है, सप्लाई नहीं बन रहा है, तो उसके लिए मेरे को क्या चेक करना है वो अभी देखते रहिए। तो देखिए मैंने सेट को अभी ऑफ कर दिया। ऑफ करने के बाद मैंने कुछ कूल टेस्ट करेंगे। तो कूल टेस्ट करने के लिए मेरे को ये मल्टीमीटर देखिए, रेड प्रॉप को मैंने ये नेगेटिव से जोड़ दिया। नेगेटिव से जोड़ने का बाद इसको एक एक करके मेरे को स्टेप चेक करना है। देखिए थ्री, ये जो पावर ऑन का हम बात किया, पावर ऑन हम टेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि ये ठीक दिखा रहा है, तब भी मैंने दिखा दे रहा है आप लोगों को कितना ओम्स हो सकता है। देखिए 415 ओम्स हो सकता है इसमें, ठीक है, और भी कम ज़्यादा हो सकता है, कोई बड़ा बात नहीं है। मीटर का ऊपर से भी डिपेंड करते हैं, कुछ कुछ बार पैनल के लिए भी डिपेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो उसका बाद मेरे को क्या चेक करना है, देखिए वीजीएल, ये वीजीएल का शॉर्टिंग मेरे को ग्राउंड से चेक कर लेना है। दिखाइए, देखिए 527 मतलब ये शॉर्टिंग नहीं है ग्राउंड से। उसका बाद देखिए फ्रेंड्स, जो वीजीएल का टेस्ट पॉइंट दिया हुआ, वो वीजीएल का टेस्ट पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ। तो अभी देखिए इसको इधर पर दिया है वीजीएच का, ये एकदम बगल में वीजीएच दिया हुआ, एकदम बगल में इसका वीजीएच दिया हुआ, तो वो भी शॉर्टिंग नहीं दिखा रहा है। मीटर तरफ दिखाइए, देखिए वो भी शॉर्टिंग नहीं है। तो अभी बचा हुआ मेरा एबीडीडी और एच ए बी डी डी। तो एच ए बी डी डी के लिए देखिए यहाँ पर लिखा है, ये देखिए V mid V D D A M, देखिए मीटर तरफ दिखाइए, वो भी ग्राउंड से शॉर्टिंग नहीं है। तो और मेरा बचा है A B D D test point जो कि वी ए, मीटर तरफ दिखाइए, देखिए वी ए में कितना ओम्स दिखा रहा है, 53 54 ओम्स दिखा रहा है, मतलब ये बहुत लो ओम्स दिखा रहा है। और एक बार देखिए, देखिए ये मेरा वी ए का टेस्ट पॉइंट है, दिखाइए मीटर तरफ, देखिए फ्रेंड्स कितना लो ओम्स दिखा रहा है। तो हो सकता है कि ये एबीडीडी और एच ए बी डी डी का बीच में शॉर्टिंग भी हो सकता है, वो भी मेरे को एक बार कंफर्म कर लेना है। मीटर तरफ दिखाइए, देखिए फ्रेंड्स इसका बीच में कोई शॉर्टिंग हुआ नहीं, एकदम 628 ओम्स दिखा रहा है। तो जो शॉर्टिंग हुआ मेरा एबीडीडी पे ही हुआ, और एबीडीडी शॉर्टिंग होने से आगे वोल्टेज क्यों नहीं बढ़ेगा, ये एक बड़ा मैटर है। तो इसके लिए भी मैंने एक वीडियो अलग से ऑलरेडी पहले ही दे चुका है मेरा चैनल पे, अब आप लोगों ने जाके देख सकते हैं, नहीं तो मैंने ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, आप लोगों ने देख सकते हैं आसानी से। तो अभी मैंने देखी इसका जो एल बी डी एस केबल था उसको मैंने खोल दिया, और एक स्क्रू था उसको भी मैंने अभी खोल दे रहा है।
तो अभी मेरे को चेक करना है कि इसका एवीडीडी लाइन कौन सा। देखिए ये इसका एवीडीडी ट्रैक देखिए, ये यहाँ से जाके इधर से आ रहा है, मतलब ये ये वाला लाइन था एवीडीडी का, ठीक है। तो देखिए ये कितना लो ओम्स दिखा रहा है, देखिए। तो मेरे को अभी क्या चेक करना है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर एवीडीडी के साथ जुड़ा एक दो तीन चार पाँच, ये पाँच पीएफ लगा हुआ। इसका साथ साथ देखिए फ्रेंड्स, ये कॉफ में जाने का पहले यहीं पे भी है, यहीं पे भी है पीएफ, ठीक है। ये जो हुआ मेरा प्रॉब्लम, शायद हो सकता है कोई पीएफ से ही मेरा प्रॉब्लम हुआ। और आप लोगों को मैंने एक अच्छा ट्रिक्स भी मैंने पहले बहुत बार दे दिया कि लो ओम्स दिखाने से हम लोगों को ये पता चलेगा कि मेरा कोई पीएफ में ही शॉर्टिंग हो सकता है 90%। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि कोई आईसी शॉर्टिंग हुआ, पीएफ में ही ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। हम लोगों ने एकदम ये प्रैक्टिकल फेस किया। तो अभी मेरे को देखिए ये पीएफ चेक करना है, देखिए उधर तरफ दिखाइए, देखिए क्योंकि ये देखिए एक पीएफ नापने से जितना ओम्स दिखाएगा सारा इधर दिखाइए, ये सारा पीएफ मापने से एक ही ओम्स दिखाएगा, क्योंकि ये पैरेलल में जुड़ा हुआ। तो हमको क्या करना है, सबसे पहले इसको एक एक करके पीएफ को रिमूव कर देना है। देखिए मैंने एक पीएफ का भी रिमूव कर रहा है, देखिए ये एक पीएफ रिमूव कर दिया मैंने ऑलरेडी। देखिए अभी मैंने इसको शॉर्टिंग चेक करेंगे, देखिए ये अभी तक शॉर्टिंग ख़त्म हुआ नहीं, तो मैंने और एक पीएफ ऊपर से निकल रहा है, देखिए और एक पीएफ मैंने निकाल दिया, देखिए ये पीएफ मैंने निकाल दिया है। पहले ये वाला निकाला, उसका बाद ये वाला निकाला मैंने। देखिए फ्रेंड्स एकदम लाइव, देखिए ये मेरा शॉर्टिंग अभी ख़त्म हो चुका है। देखिए ये मेरा शॉर्टिंग हट गया, पहले 53 ओम्स दिखा रहा था और अभी ये 370 ओम्स दिखा रहा है। तो अभी मैंने इसको क्या करेंगे, ये वाला पीएफ को मैंने जोड़ दिया और ये वाला पीएफ को मैंने निकाल लिया। निकाल के देखिए फ्रेंड्स, अभी मैंने इसको मेजरमेंट कर रहा है, माप रहा है, मीटर तरफ दिखाइए, ये देखिए ये शॉर्टिंग दिखा रहा है, मतलब ये शॉर्ट हो गया, ये फुल शॉर्ट नहीं हुआ, ये हाफ शॉर्ट हो गया। तो इसको मैंने अभी साइड कर दिया और साइड करने का बाद ये सेट को मैंने एक बार लाइन देंगे और देखेंगे इसमें वोल्टेज बना कि नहीं बना। तो अगर इसमें वोल्टेज बन जाएगा तो हम भी श्योर हो जाएंगे कि मेरा पैनल बन चुका है।
देखिए मैंने सेट को ऑलरेडी लाइन दे दिया, उधर दिखाइए, देखिए बैक लाइट जल गया। तो अभी मेरे को चेक करना है एवीडीडी पे वोल्टेज। देखिए पहले कितना दिखा रहा था, जीरो, और अभी कितना दिखा रहा है, सेवनटीन वोल्ट। और बीजीएल पे दिखाइए, देखिए minus seven point seven, B G H पे दिखाइए ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सेवन। तो शायद मेरा पिक्चर अभी बन गया। हाँ फ्रेंड्स, देखिए मेरा सेट अभी ऑन हो गया और इसमें बढ़िया पिक्चर आ रहा है, देखिए। और ये जो अभी हो रहा है, ये जो नेटिंग प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप लोगों को पता है कि ये जो तार यूज कर रहे हैं मैंने, तार के लिए हो रहा है। देखिए सेट मेरा परफेक्टली ओके। तो थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा तक देखिए। और भी मैंने बोल रहा है कि चैनल पे अगर नया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और सब्सक्राइब करना भूलिए मत। और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन है उसको पूरा ऑल में कीजिए। तो ये ऑल करने से आप लोगों के पास सबसे पहले ये वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंच जाएंगे। Thank you.